Hello dear students, I am Dr.Keshari Shukla and today I am going to discuss the poem The Prioress composed by Geoffrey Chaucer. जी हाँ स्टूडेंट्स, आज आप लोगों को The Prioress नामक कविता पढ़ाने वाला हूँ जिसकी रचना 14वीं शताब्दी के प्रसिद्ध कवि Geoffrey Chaucer ने की थी। जी दोस्तों, Geoffrey Chaucer वही कवि हैं जिनको फादर ऑफ इंग्लिश पोइट्री भी कहा जाता है। तो चलिए हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले थोड़ा सा हम लोग जानेंगे Geoffrey Chaucer के बारे में और थोड़ा सा इस कविता के बैकग्राउंड के बारे में। उसके बाद इस कविता का टेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे। तो हम लोग चलते हैं। यस स्टूडेंट्स, Geoffrey Chaucer 14वीं शताब्दी के प्रसिद्ध कवि थे। उस समय की वास्तविक जानकारी बहुत क्लियर डेट्स वगैरह तो नहीं है, लेकिन फिर भी Geoffrey Chaucer को माना जाता है कि उनका जन्म 1340 में हुआ था और उनकी मृत्यु सन 1400 में हुई थी। He was born in 1340 and died in 1400. Students, he has lived this 60 year and in this 60 year he had served French literature, Italian literature and English literature as well. Students, इसका अर्थ ये है कि Geoffrey Chaucer ने अपने इन 60 सालों में न केवल <clears throat> अंग्रेजी साहित्य बल्कि फ्रेंच लिटरेचर और इटालियन लिटरेचर में भी अपना अहम योगदान दिया। प्रारंभ में उन्होंने फ्रेंच लिटरेचर, फ्रेंच भाषा में अपनी रचनाएं लिखी, उसके बाद इटालियन भाषा में अपनी रचनाएं लिखी और जीवन का जो अंतिम तीसरा हिस्सा था उसमें उन्होंने जो मुख्य रचनाएं लिखी वो अंग्रेजी में लिखी। क्यों? क्योंकि अंग्रेजी उस समय की आम जनमानस की भाषा थी। और स्टूडेंट्स, एक चीज़ और यहाँ बताना चाहते हैं कि Geoffrey Chaucer ही वो थे जिन्होंने वास्तव में अंग्रेजी को जो एंग्लो सैक्सन पीरियड की भाषा थी, या हम यूँ कह सकते हैं कि जो ओल्ड इंग्लिश थी, उससे निकाल करके मॉडर्न इंग्लिश की तरफ ले आए। हम यूँ कह सकते हैं कि Geoffrey Chaucer ही मॉडर्न इंग्लिश के फाउंडर पोएट हैं जिन्होंने अंग्रेजी को एक नई दिशा और नई दशा प्रदान की। इसीलिए इनको, अ, पहला मॉडर्न पोएट भी कहा जाता है, फर्स्ट मॉडर्निस्ट भी कहा जाता है। जी हाँ, पहले भी हम बता चुके हैं कि he is called the father of English poetry. He was an English poet, he was a philosopher, he was a bureaucrat and diplomat also. Students, वो न केवल एक कवि, एक दार्शनिक और एक नौकरशाह, बल्कि तत्कालीन जो समाज में, तत्कालीन इंग्लैंड के जो राजा थे, कहीं न कहीं राज व्यवस्था में भी उनका प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से हस्तक्षेप बना रहता था।
Geoffrey Chaucer को उनकी रचनाओं में सोशल रिप्रेजेंटेशन के लिए जाना जाता है। यहाँ एक बात महत्वपूर्ण है विद्यार्थियों कि यद्यपि वो राजा के बेहद करीब थे, उस समय के जो राजा थे उनके संबंध लगभग सभी से हुआ करते थे, लेकिन उन्होंने अपनी रचनाओं में कभी भी उसका प्रभाव नहीं आने दिया और उन्होंने खुल के समाज के वास्तविक चित्र को प्रस्तुत किया। जैसा कि आप जानते हैं, साहित्य समाज का दर्पण होता है, तो Geoffrey Chaucer ने वास्तविक रूपों में समाज के हर वर्ग को अपनी रचनाओं में दिखाने का प्रयास किया। कहीं न कहीं हम ये कह सकते हैं कि समाज की व्यवस्थाओं पर उन्होंने व्यंग किया है अपनी रचनाओं में, इसलिए उनको महानतम सटायरिस्ट कहा जाता है चौदहवीं शताब्दी का। कहीं न कहीं फोर्टीन्थ सेंचुरी में उनसे बड़ा कवि नहीं हुआ और उन्हीं का प्रभाव पंद्रहवीं शताब्दी के साहित्य पर भी दिखाई पड़ता है। उनकी श्रेष्ठतम अंग्रेजी की रचना जो कि व्यंग्यात्मक शैली में लिखी गई है वो है कैंटरबरी टेल्स। यस, इसका राइटिंग पीरियड लगभग तेरह सौ सत्तासी माना जाता है। थोड़ा सा हम कैंटरबरी टेल्स के बारे में आपको बताते हैं। वास्तव में स्टूडेंट्स, कैंटरबरी टेल्स नामक जो रचना है वो कई सारी छोटी-छोटी कहानियां जो कविता के रूप में लिखी गई हैं उनका संग्रह है। इसको लिखने की योजना कैसे बनी उसके बारे में थोड़ा सा आपको बताते हैं हम। स्टूडेंट्स, जैसा कि आप लोग नाइन्थ या उससे पहले पढ़े होंगे, जैसे आप लोगों ने मार्को पोलो पढ़ा होगा, मार्को पोलो नामक एक कहानी हुआ करती थी, नाइन्थ में आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि ग्यारहवीं शताब्दी, बारहवीं शताब्दी, तेरहवीं, चौदहवीं, पंद्रहवीं शताब्दी तक की स्थितियां ये थी कि यातायात के साधन नहीं होते थे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए लोग असुरक्षित हुआ करते थे। तो जब भी उन्हें किसी स्थान पर जाना होता था दूर, तो वो लोग हमेशा पार्टियों में यात्रा करते थे, कारवां बना करके यात्रा करते थे। कहीं ना कहीं इसी चीज का वर्णन इस कविता में किया गया है। स्टूडेंट्स, एक बड़ा ही प्रसिद्ध तीर्थ स्थल है इंग्लैंड में, विशेष करके क्रिश्चियंस के लिए यह एक पिलग्रिमेज है, एक तीर्थ स्थल है और यह समाधि स्थल है सेंट थॉमस का। सेंट थॉमस एक संत हुआ करते थे, उनकी श्राइन, उनका मठ है वहाँ पर, और तमाम सारे क्रिश्चियन बिलीफ रखने वाले लोग वहाँ पर दर्शन करने के लिए जाते थे। लेकिन चूंकि जिस स्थान की बात हो रही है, टाबार्ड इन की बात हो रही है, जी हाँ स्टूडेंट्स, टाबार्ड इन एक सराय हुआ करती थी जिस, जिसमें लोग एकत्र होते थे। जब उनकी संख्या दस बीस तीस हो जाती थी तब वे एक साथ यात्रा करने के लिए निकलते थे।
इस सराय का मालिक हैरी बैली था। एक बार की बात है, हैरी बैली की सराय टाबार्ड इन में तकरीबन 30 लोग एकत्र हुए कैंटरबरी नामक स्थान पर जाने के लिए, जो सेंट थॉमस की श्राइन थी वहां जाने के लिए, जिनमें Geoffrey Chaucer भी था। और ये योजना बनाई गई कि यात्रा बोरिंग न हो, हम लोग सकुशल यात्रा पर पहुंचें प्रसन्नतापूर्वक। तो उसके लिए एक योजना बनाई गई कि जितने भी यात्री हैं, अर्थात 30 के तीसों यात्री, 30 के तीसों पिलग्रिम्स जो हैं, ये जाते वक्त दो दो कहानियां सुनाएंगे और लौटते वक्त दो दो कहानियां सुनाएंगे, जिससे 120 कहानियों की योजना बनी। और स्टूडेंट्स, उन्हीं कहानियों को आगे चल करके Geoffrey Chaucer ने कैंटरबरी टेल्स नामक रचना में लिखा। लेकिन कैंटरबरी टेल्स में वे 120 कहानियां नहीं हैं, उनकी संख्या काफ़ी कम है, तकरीबन 24 के आसपास उनकी रचना है स्टूडेंट्स। और सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि तमाम लोग उसमें से कहानियां नहीं सुनाए, तमाम लोग आधे रास्ते में ही यात्रा को छोड़ दिए, तमाम लोग वहां पहुंचे तो लौटे नहीं। तो अंततोगत्वा कैंटरबरी टेल्स नामक पुस्तक में Geoffrey Chaucer ने उन्हीं कहानियों को जो तीर्थयात्रियों ने सुनाई थी उनको संग्रहित कर दिया और उसे नाम दिया गया कैंटरबरी टेल्स। यस स्टूडेंट्स, अब महत्वपूर्ण बात ये बताना चाहता हूं कि कैंटरबरी टेल्स का ही एक हिस्सा है prologue to Canterbury Tales. Prologue का मतलब ही होता है इंट्रोडक्शन। तो students, prologue to Canterbury Tales में Geoffrey Chaucer ने उन तीर्थ यात्रियों के व्यक्तित्व का वर्णन किया है। ये कह सकते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्क्राइब किया है उन तीर्थ यात्रियों का। जी हाँ स्टूडेंट्स, उन तीर्थ यात्रियों में समाज के विभिन्न वर्गों का प्रतिनिधित्व करने वाले लोग थे। कहीं न कहीं Geoffrey Chaucer का उद्देश्य था कि इनके कैरेक्टर्स के माध्यम से उनका समाज कैसा है तत्कालीन 14वीं शताब्दी का, किस प्रकार के लोग हैं, उनका वर्णन करना, उनके जीवन पर व्यंग करना और उनके वास्तविक जीवन स्तर को प्रस्तुत करना Geoffrey Chaucer का लक्ष्य था। स्टूडेंट्स, उन तीर्थयात्रियों में एक नाइट था, एक नाइट का लड़का था, एक मर्चेंट था, एक लॉयर था, वाइफ ऑफ बाथ एक करेक्टर था, पार्सन एक करेक्टर था। तमाम इस तरीके से समाज के अलग-अलग वर्गों का प्रतिनिधित्व करने वाले करेक्टर थे और उन्हीं में से एक महत्वपूर्ण करेक्टर थी प्रायरस। जी हाँ, प्रायरस एक नन थी।
नन एक सन्यासिनी होती है, वो थी और वो तत्कालीन समाज के धार्मिक वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रही थी कि उस समय की धार्मिक स्थितियाँ कैसी थी, धर्म के लोग कैसे थे, उस वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रही थी। तो ये प्रायरस नामक रचना वास्तव में कैंटरबरी टेल्स के प्रोलाग टू कैंटरबरी टेल्स के प्रायरस नामक हिस्से को प्रस्तुत करती है। इसमें Geoffrey Chaucer ने दिखाया है कि प्रायरस का कैरेक्टर कैसा था। यस स्टूडेंट्स, हमने आपको पहले ही बता दिया कि स्टूडेंट्स वो धार्मिक वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रही थी और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये चौदहवीं शताब्दी अर्थात जो मध्यकाल था, चाहे वो बारहवीं शताब्दी, तेरहवीं शताब्दी या चौदहवीं शताब्दी रही हो, उस समय धर्म की सत्ता सर्वोच्च सत्ता थी। यहाँ तक कि राजा की भी हैसियत और हिम्मत ऐसी नहीं थी <clears throat> कि धार्मिक सत्ता को चुनौती दे सकें। स्टूडेंट्स, धार्मिक सत्ता को चुनौती देने से तात्पर्य है कि धर्म से जुड़े हुए लोग, पोप, बिशप, आर्क बिशप, फ्रा, फादर, चर्च से जुड़े हुए जितने भी लोग थे और उन्हीं में महत्वपूर्ण स्थान था नन का, ये लोग ही कहीं ना कहीं समाज को नियंत्रित करते थे और इन्हीं की आज्ञा राजाज्ञा हुआ करती थी। किंतु इस धार्मिक व्यवस्था में चर्च में भ्रष्टाचार अपने चरम पर था। जैसा एक सन्यासी को, जैसा एक धर्माधिकारी को, जैसा एक धर्म के प्रतिनिधि को होना चाहिए, वैसे ये लोग नहीं थे। तो इसी को प्रत्यक्ष न कह करके परोक्ष रूप में एक व्यंग्यात्मक शैली में Geoffrey Chaucer ने लिखने का प्रयास किया है अपनी इस रचना में, जिसको आप लोग किस नाम से जानते हैं, प्रायरस के नाम से जानते हैं। तो हम लोग स्टार्ट करने चा, करना चाहते हैं स्टूडेंट्स। अब इसको चलते हैं टेक्स्ट की ओर, इस कविता की ओर students. Yes students, there was also a nun. As it is very clear from the first line कि before this character Prioress, he has described several other characters already. जैसा कि हमने आपको बताया कि कई कैरेक्टर्स के बारे में, जितने भी उसमें सदस्य थे उनके बारे में बताने का प्रयास किया है एक एक करके Geoffrey Chaucer ने। तो और लोगों को बताने के बाद अब नंबर आता है नन के बारे में बताने का, अब नंबर आता है प्रायरस के बारे में बताने का। तो इसीलिए कहता है कि there was also a nun a prioress. उस हमारी कंपनी में, उन तीर्थयात्रियों में जो मठ को जा रहे थे, उनमें एक महत्वपूर्ण सदस्य थी एक नन, जो कि जिसका नाम प्रायरस था, जो प्रायरस थी। स्टूडेंट्स, एक चीज़ यहाँ हम बता देना चाहते हैं आप लोगों को कि इस कविता को पढ़ते हुए आपको ये लगेगा कि इस कविता के जितने भी वर्ड लिखे हुए हैं ऑलमोस्ट सब के सब आज की अंग्रेजी के हिसाब से स्पेलिंग मिस्टेक्स में।
किसी भी वर्ड की स्पेलिंग सही नहीं है, तो आपको ये लग सकता है कि पूरी कविता गलत है। नहीं स्टूडेंट्स, एक्चुअली चौदहवीं शताब्दी में जब Geoffrey Chaucer लिख रहे थे तो उस समय अंग्रेजी अपने प्रारंभिक दौर में थी। मॉडर्न इंग्लिश जिस अंग्रेजी को आप देख रहे हैं आज, ये अपने प्रारंभिक दौर में थी। इसलिए ये आप यूँ कह सकते हैं कि न तो ग्रामर था, न तो भाषा कायदे से थी, उसका कहीं न कहीं उसकी नींव पड़ रही थी। तो ये प्रारंभिक अंग्रेजी है, बाद में इसका परिष्करण हुआ, बाद में इसका शोधन हुआ है। तो इसलिए उस समय की अंग्रेजी को आप स्पेलिंग मिस्टेक नहीं मानेंगे, बल्कि आप इस रूप में लीजिए कि उस समय अंग्रेजी ऐसी थी ही। यस स्टूडेंट्स, क्लियर? तो there was also a nun, एक नन थी। नन का मतलब होता है कि एक, अ, महिला साधु, महिला सन्यासिनी। महिला सन्यासिनी स्टूडेंट्स वो होता है, वो होती है कि जो, अ, केवल वही सन्यासिनी हो सकता है जो जीवन में सादा सादा जीवन जिए, जिसके विचार धार्मिक हों, जो गंभीर हो व्यक्तित्व में, और जो चारित्रिक दृष्टि से हर प्रकार से अपने आप को एक आदर्श के रूप में प्रस्तुत कर सके, लोगों के सामने एक आईने के रूप में प्रस्तुत कर सके, वही नन हो सकता है। किंतु यहाँ Geoffrey Chaucer ने यह दिखाया है कि नन जो थी वास्तव में नन जैसी नहीं थी, जैसा एक सन्यासिनी को होना चाहिए वो सन्यासिनी जैसी नहीं थी। There was also a nun, a prioress, उसका नाम था prioress. That of her smiling was full simple and coy. She used to smile very nicely and her way of smiling <clears throat> was simple and coy. माने वो बड़ा खूबसूरत मुस्कुराती थी, बड़ी संजीदगी और बड़ी शालीनता के साथ मुस्कुराया करती थी। यहाँ बताना चाहते हैं स्टूडेंट कि सन्यासियों का ये स्वभाव नहीं है कि वो ज़्यादातर मुस्कुराता रहे और मुस्कुरा उसकी मुस्कान लोग देखते रहें, लेकिन वो मुस्कुराती थी बड़े संजीदगी के साथ, बड़ी, अ, विशेष तरीके से, साधारणतया वो मुस्कुरा दिया करती थी। Her greatest oath was but by loy. वो बात बात में कसम खाती थी, जब भी किसी से बात करती रहती थी तो वो शपथ बहुत खाती थी, ओथ बहुत लेती थी, और उसकी ओथ ईश्वर की ओथ नहीं होती थी, जीसस की ओथ नहीं होती थी, वर्जिन मैरी की ओथ नहीं होती थी, जो कि, अ, क्रिश्चियनिटी में ईश्वर माने जाते हैं, उनकी ओथ नहीं होती थी, बल्कि इधर उधर की आलतू फालतू कस्में खाया करती थी। एक बाइस्टियंट लॉ, एक सन्यासी हुआ करते थे, एक संत थे, उनकी कसम खाया करती थी। माने वो अपने आप को सबसे डिफरेंट दिखाने का प्रयास करती थी। And she was called Madam Eglantine, और उनको मैडम एग्लिंटाइन के नाम से भी जाना जाता था। उनका एक नाम था मैडम एग्लिंटाइन। एग्लिंटाइन का मतलब होता है जंगली गुलाब।
तो आप सोच सकते हैं कि जैसे कोई संत महात्मा कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी कैरेक्टर दिखाता है, कुछ अलग ढंग से अपने आप को पेश करता है, तो लोग उसका नाम रख देते हैं। तो उसी तरीके से मैडम एग्लिनटाइन के नाम से वो जानी जाती थी। Full well she song the service divine, और वो बड़ी राग से, सर्विस डिवाइन मीन्स जो प्रेयर होती है चर्च की, जैसे मंदिरों में भजन होता है वैसे चर्चेज में प्रार्थनाएं होती हैं जीसस क्राइस्ट की, तो बहुत अच्छी तरीके से बड़ी राग से उसको गाती थी। In tuned in her nose full seemly, अपनी नाक का प्रयोग करके बड़ी राग से, नाक पे बल दे करके बहुत खूबसूरत तरीके से बड़ी ट्यून के साथ, ऐसा लगता था जैसे नाक से वो ट्यून मिला रही हैं, उसमें लय पैदा कर रही हैं, इस तरीके से बड़ा खूबसूरत वो भजन को गाती थी। And French she spake full fair and featistly, और वो फ्रेंच भाषा बहुत बढ़िया बोलती थी। जी हाँ स्टूडेंट्स, आम जनमानस की भाषा मैं आपको बताना चाहता हूं कि अंग्रेजी थी, लेकिन वो कौन सी भाषा बोलती थी? फ्रेंच लैंग्वेज बोलती थी, जो कि कोर्ट्स की भाषा थी, जो उच्च वर्ग की भाषा थी, तो वो उस वर्ग, उस भाषा को बोला करती थी, फ्रेंच भाषा को बोला करती थी, बहुत बेहतरीन फ्रेंच बोलती थी। And after the school of Stanford at Bow, लेकिन उनकी जो फ्रेंच थी <coughs> वो स्टैनफोर्ड एट बो की फ्रेंच लैंग्वेज थी। जी हाँ, ये, ये एक, अ, फ्रेंच स्पीकिंग क्षेत्र था, उस क्षेत्र की स्टैनफोर्ड एट बो स्कूल की भाषा वो फ्रेंच बोलती थी। For French for Paris was no her unknown, क्योंकि जो पेरिस क्षेत्र की फ्रेंच भाषा थी उससे वो अनजान थी, उसको नहीं जानती थी, लेकिन फिर भी वो फ्रेंच भाषा बोलती थी। तो कहीं ना कहीं यहाँ फिर से Geoffrey Chaucer ने व्यंग्यात्मक शैली में बताने का प्रयास किया है कि वो अपने आप को उस वर्ग में दिखाना चाहती थी जो उच्च वर्ग से संबंधित था, क्योंकि उच्च वर्ग की भाषा ही फ्रेंच भाषा हुआ करती थी, आम जनमानस की भाषा तो अंग्रेजी हुआ करती थी। At met well trot was she will all, वो सब लोगों से बहुत अच्छे तरीके से मिलती थी। ऐसा नहीं होता था कि साधु संन्यासी हैं, सन्यासिनी हैं तो अपने आप को थोड़ा सा रिजर्व रखें, ऐसा कुछ नहीं था। वो बड़ी मिलनसार थी, जो भी आता था बड़े प्रेम से, अ, स-, अ, एट मेट वेल, बहुत अच्छे तरीके से मिलती थी। याट वॉज सी विथ ऑल, सबके साथ मिलती थी।
She let no morsel from his lips fall. तो अभी तक उनकी जो सामान्य लाइफ स्टाइल थी, मिलने जुलने का तरीका था, चर्च के बारे में जो उनकी लाइफ स्टाइल थी उसको चासर ने बताया। अब Geoffrey Chaucer उनकी जो फूड हैबिट थी, वो किस तरीके से खाना खाती थी उसके बारे में बता रहे हैं कि she let no morsel from her lips fall. इतना, इतना बेहतरीन, इतने राजसी तरीके से, इतना सिविलाइज्ड तरीके से वो भोजन करती थी कि एक भी टुकड़ा, एक भी निवाले का कहीं टुकड़ा, सामान्यतः हम लोग खाते रहते हैं तो थोड़ा बहुत इधर उधर गिर सकता है, लेकिन she let no morsel from her lips fall. Morsel माने जैसे सब्जी हम खा रहे हैं तो सब्जी की जो ग्रेवी है, जो सब्जी की रसी है, वो मॉर्सल है। तो, अ, she let no morsel from his lips fall, उनके होठों से एक भी ग्रेवी, ग्रेवी का थोड़ा सा भी टुकड़ा गिरने नहीं पाता था। जैसे बहुत पढ़ा लिखा बड़ा शालीन सभ्य समाज का व्यक्ति खाता है बैठ करके, उस तरीके से वो खाना खाती थी। Ne wet her fingers in her sauce deep, और जब वो सॉस को, चटनी को या सब्जी को लेने के लिए उंगलियां उसमें डुबोती थी तो इतना अच्छे तरीके से उसमें डिबो-, डुबोती थी कि नो वेट हर फिंगर्स की, कि उनकी उंगलियां नहीं डूबने पाती थी। जैसे रोटी है तो रोटी मान लीजिए वो सब्जी ले रही हैं, सब्जी में डुबो रही हैं, तो केवल रोटियों में ही लगती थी वो सब्जी, वो सॉस, उनके फिंगर्स में कहीं छूने नहीं पाती थी। इतना अलर्ट रहती थी अपने जो टेबल मैनर है, अपने खाने की शैली को लेकर के। बार-बार आपको बता रहा हूं कि Geoffrey Chaucer ने व्यंग्यात्मक शैली में लिखा है, इसको व्यंग करने का प्रयास किया है। तत्कालीन जो रिलीजियस अथॉरिटी थी जिसका प्रतिनिधित्व नन कर रही थी उस पर। Well could she carried morsel and well keep, बहुत अच्छे तरीके से वो निवाले को उठाती थी और बहुत अच्छे तरीके से उसको मुंह तक ले जाती थी। That no drop ne fell upon her breast, कि उनके ब्रेस्ट पर या उनके कपड़े पर एक भी ड्रॉप, नो ड्रॉप ने फेल अपान हर ब्रेस्ट, उनके कपड़े पर कभी भी एक भी बूंद भोजन की, सब्जी की या सॉस की कभी गिरने नहीं पाती थी। In courtesy was set full much her lust, उनका जो आचरण था वो एकदम कोर्टियस था, बड़े शिष्टाचार से युक्त था, बड़ा शिष्टाचारपूर्ण उनका आचरण हुआ करता था और राजसी व्यवहार था उनका। In courtesy was set full much her lust, her over lips whipped she so clean, यहाँ तक कि वो भोजन कर लेती थी तो भोजन का निशान उनके लिप्स पर लगने नहीं पाता था। इतना अच्छा उनका एकदम his over lips whipped she so clean, उनके ओंठ इतने क्लीन रहते थे, इतने साफ सुथरे रहते थे कि आप समझ सकते हैं कि वो बहुत सभ्य और सिविलाइज्ड तरीके से अपने आप को प्रस्तुत करती थी। एक चीज़ और स्पष्ट करना चाहते हैं स्टूडेंट्स, जनरली जो नन होती हैं वो अपने चेहरे को ढके रहती हैं, उनका चेहरा कोई देख नहीं सकता है। अगर आप लोग कभी चर्च विजिट किए हों, देखे होंगे। लेकिन यहाँ देखिए कि उनका पूरा का पूरा चेहरा और जीवन शैली Geoffrey Chaucer ने देखी है। इसका म-, इससे स्पष्ट होता है कि वो हमेशा अपने मुंह को ढके भी नहीं रहती थी। वो चाहती थी कि लोग उसके सौंदर्य को, उसके चेहरे को, उसके आचरण को, उसकी जीवन शैली को निहारें और देखें। ये हम ये कह सकते हैं कि वो किसी भी रूप में एक नन कम और एक हीरोइन ज़्यादा दिखाई पड़ती थी। ये व्यंग है Geoffrey Chaucer ने जिस तरीके से दिखाने का प्रयास किया है, किस तरीके से उस समय की धार्मिक सत्ता से जुड़े हुए लोग हुआ करते थे। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। That in her cop there was no farthing Jane of grease. उनके होठों पर कोई भी ग्रीस, कहीं भी कुछ भी ग्रीस जैसा या कोई भी मॉर्सल जैसा या कोई भी ग्रेवी जैसा नहीं दिखाई पड़ता था। उनके आचरण में एक शालीनता थी, संजीदगी थी। Of grace when she drunken had her draught. Students, बहुत ही शालीन तरीके से, संजीदगी से जब भी वो पानी पीती थी, जब भी वो खाना खाती थी, तो एकदम सिविलाइज्ड दिखाई पड़ती थी। अब स्टूडेंट्स, मैंने उनके खाने खाने की शैली के बारे में बताया। अब थोड़ा सा बताते हैं कि उनकी पब्लिक डीलिंग कैसी थी। Full seemly after her meat she wrought. जब भी उनसे कोई मीटिंग करता था, कोई मिलने के लिए आता था, तो बहुत अच्छे तरीके से उसका स्वागत करती थी। Well welcomed, she used to welcome very nicely and securely she was of deep respect. सबका वो रिस्पेक्ट करती थी, सबसे बहुत अच्छे तरीके से ग्रीट करती थी, सबका, सबका वेलकम, माने everybody who came to her to visit, तो he was always welcomed and greeted in warm manner. She didn't made herself reserve. वो अपने आप को रिजर्व उजर्व नहीं रखती थी, वो सबसे बहुत अच्छे से मिलती थी।
And full pleasant and amiable of port, हमेशा वो एकदम प्लीजिंग मोड में रहती थी, हमेशा खुश रहती थी, हमेशा लोगों से मिलने के लिए आतुरता उसके अंदर रहती थी। ऐसा लगता था जैसे वो हमेशा आतुर रहती है लोगों से मिलने के लिए, बड़ा खुश होती थी लोगों से मिल करके। And penied her to counterfeit cheer and she use always smile and laugh while visiting someone. जब किसी से मिलती थी तो हमेशा मुस्कुराती थी, किसी से भी आमना सामना होने पर मुस्कुराती थी और प्रसन्न रहती थी। Of court and to be statelish of manner, और उसके जो मैनर थे, उसके जो आचरण थे, बहुत महत्वपूर्ण लाइन है, वो, वो कभी भी एक चर्च मेंबर के, एक रिलीजियस मेंबर के नहीं हुआ करते थे, बल्कि कोर्टली हुआ करते थे। जैसे कोई राज परिवार का सदस्य हो, राज दरबार में रहने वाला सदस्य हो, राजा के यहाँ रहने वाला सदस्य हो, कोई राजकुमारी हो, इस तरीके का उसका कोर्टली आचरण हुआ करता था, उसका जो मैनर था। And to bend dolgent dirge of reverence and everybody respect her, उसका सभी सम्मान करते थे और वो भी सबका सम्मान करती थी। But far too spoken for her conscience, but he she was always very alert in her conscience while speaking. बोलते वक्त वो बड़ा सतर्क रहती थी, बड़े चुन चुन के शब्दों को बोलती थी, very conscious, very alert about her speaking, कि what to speak and what not to speak. अपने बोलने के दौरान, पब्लिक डीलिंग के दौरान वो बड़ा ही सचेत और सतर्क रहती थी, बहुत अच्छे से बोलती थी। अब उसकी जो इमोशनल वैल्यू थी वो भावनात्मक रूप से कैसी थी, इसको Geoffrey Chaucer ने दिखाने का प्रयास किया। She was so charitable and so piteous. Chaucer कहता है कि वो प्रायरस, वो नन, बड़ी ही कमजोर दिल की, बड़ी नाजुक दिल की, बड़ी दयालु हृदय की, अ, लेडी हुआ करती थी, बड़ी दयालु हृदय की नन थी। चैरिटेबल, सो पिटियस, बड़ी ही दयालु, बड़ी ही नाजुक, बड़ी ही fragile. She was very much fragile hearted lady. She was so charitable and so piteous. She would weep if that she shot a mouse caught in a trap. दिल की इतनी नाजुक थी, इतनी दयालु थी कि अगर वो एक चूहे को भी ट्रैप में देख लेती थी, पिंजरे में देख लेती थी कि किसी चूहे को पिंजरे में रख दिया गया है, चूहेदानी में रखा गया है, उसको देख के भी वो रोने लगती थी। अब ये थोड़ा सा व्यंग है, फिर से आप समझने का प्रयास करें। माने दिखावा उसके अंदर था, बहुत ज़्यादा दिखावा उसके अंदर था। जैसा कि आप जानते हैं कि साधु सन्यासियों को, एक सन्यासिनी को किसी के दुख से, सुख से, पीड़ा से, हानि से, लाभ से, इन चीज़ों से कोई मतलब ही नहीं होना चाहिए।
वीतरागी होना चाहिए उसको, लेकिन वो एक चूहे को भी अगर ट्रैप में देख लेती थी तो एक सामान्य घरेलू महिला की तरह रोने लगती थी। And if were bleed or bleeded of small hooded had she that she fed. और अगर न केवल वो ट्रैप में देख ले चूहे को, अगर वो उसको घायल देख ले, उसे खून निकलता हुआ देख ले, या कोई चूहे को मरता हुआ देख ले, मरा हुआ देख ले, तो उसका हाल बेहाल हो जाता था, वो रोने लगती थी, बिहबल हो जाती थी। And, uh, had she that she fed with roasted flesh और मिल्क एंड वेस्टेड ब्रेड। और वो अपने डॉग को, अपने कुत्ते तक को बढ़िया रोस्टेड फ्रेश माने भुना हुआ मांस और मिल्क दूध और वेस्टेड ब्रेड और बढ़िया वाइट कलर की बढ़िया खूबसूरत अच्छी अच्छी टेस्टी रोटियां खिलाती थी। यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब के बारे में चर्च का वर्णन किया जा रहा है, प्रायर्स का वर्णन किया जा रहा है, उसी दरमियान स्टूडेंट्स पीजेंट रिवोल्ट हुआ था। थोड़ा सा आगे पीछे पीजेंट रिवोल्ट में लोग रोटियों के लिए मर रहे थे। गरीबी इतनी ज़्यादा थी कि आम जनमानस को रोटियां नहीं खाने के लिए मिल रही थी, और ये महाशया सन्यासिनी जी अपने कुत्ते को भुना हुआ मांस, दूध और बढ़िया पकी हुई रोटियां खिलाती थी। स्टूडेंट्स, ये समाज का चित्र, ये धार्मिक व्यवस्था का चित्र Geoffrey Chaucer ने दिखाने का प्रयास किया है students. Yes, with roasted flesh और milk and wasted bread, but, but sore wept she if one of hen were dead. अगर उन कुत्तों में से कोई मर जाता था तो एक घरेलू महिला की तरह, भावनापूर्ण महिला की तरह वो रोने लगती थी उसकी मृत्यु पर। और if man smote if with yard smart, अगर कोई छड़ी से उन कुत्तों को स्मार्ट कर देता था, मार देता था, तब भी ये रोने लगती थी। And all was conscience and tender heart, वो दिल से बहुत ही टेंडर थी, बहुत ही नाजुक और नरम दिल की थी, वो मन से बहुत कमज़ोर थी। स्टूडेंट्स, यहाँ मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि एक सन्यासिनी को किसी भी लेवल पर यदि ये सन्यासी ही मन से कमज़ोर होने लगेगा तो समाज में अन्य लोगों को, सामान्य लोगों को रास्ता कैसे दिखाएगा। लेकिन वो महिला, वो नन स्वयं ही दिल से बहुत कमज़ोर थी, जैसा कि मैंने बताया कि चूहे को और कुत्ते को भी समस्या में देख करके अगर वो मर रहा है या पिंजड़े में है या उसको किसी ने पीट दिया तो वो रोने लगती थी। इस तरीके की वो नन थी।
Full seemly her simple pinched was her nose stares her eyes grey as glass. उसका चेहरा बहुत खूबसूरत था। Full seemly her simple pinched was pinched was उसका चेहरा बहुत ही स्पष्ट, बड़ा ही खूबसूरत था। हर नोज ट्रेटेस, उसकी नाक बड़ी खूबसूरत थी। Her eyes grey as glass, उसकी शीशे की तरह हरी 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 खूबसूरत, ओ सॉरी ग्रे भूरी भूरी खूबसूरत आँखें थी, भूरी शीशे की तरह चमकती हुई उसकी खूबसूरत आँखें थी। <laughs> बार बार आपको बता रहा हूँ कि या तो Geoffrey Chaucer का दिमाग केवल उस नन में लगा हुआ था, या नन पूरी तरीके से अपने चेहरे को ओपन रखती थी, जिससे कि Geoffrey Chaucer उसके पूरे चेहरे का वर्णन कर पा रहे हैं, एक एक अंग को उन्होंने देखा है, जो कि किसी भी लेवल पर एक सन्यासिनी के लिए उचित नहीं था। हर माउथ फुल स्मॉल, उसका चेहरा छोटा सा था, छोटा सा चेहरा, and thereto softed and red, और उसका चेहरा एकदम नाजुक नरम और लाल लाल चेहरा, मने खाई पी नजर आती थी वो, कोई ऐसा नहीं कि सफ़ेद पड़ चुका है, बड़ा कमज़ोर थी, बड़ा नाजुक नरम सा सॉफ्ट था उसका चेहरा। ये Geoffrey Chaucer ने देख के <laughs> अंदाज़ा लगा लिया था कि उसका चेहरा बड़ा सॉफ्ट है, एकदम रेड तो चलिए मान लिया जाता है कि दिखाई पड़ रहा था। This is a satire, but securely she headed a fair forehead, और उसका मत्था भी एकदम साफ सुथरा स्ट्रेट बढ़िया मत्था दिखाई पड़ता था। बार बार आपको बता रहा हूँ कि नन के लिए आचरण ठीक नहीं था, क्योंकि नन अपने चेहरे को हमेशा ढके रहती हैं, लेकिन इससे स्पष्ट होता है कि वो अपने चेहरे को ढके नहीं रहती थी, तभी Geoffrey Chaucer इस तरीके से वर्णन कर पा रहे हैं उसके चेहरे का। It was almost a span broad eye strow for hardly she what she was not under grove. यहाँ Geoffrey Chaucer बताना चाहते हैं कि उसका मत्था काफ़ी व्यापक था और बड़ा मुश्किल से ही ऐसा होता था कि उसके चेहरे को कोई देख ना पाए, हमेशा वो दिखाई पड़ जाता था। Full fetis was his cloak, और उसके गले में एक, सॉरी, उसके जो वस्त्र थे, एज I was वोर, जैसा कि वो पहनती थी, जिन कपड़ों को पहनती थी वो कपड़े बड़े खूबसूरत थे, और वो गले में एक माला पहनती थी। Full fetis was his cloak as I was wore, जैसा कि वो एक गले में एक माला पहनती थी। और small coral about her arms she wore, और अपने हाथों में कोरल पहनती थी। उसके कपड़े जो पहनती थी बहुत अच्छे थे, जैसा कि मैंने बताया। हर क्लॉक जो लबादा पहनती थी वो बड़ा अच्छा था। इसके अलावा वो अपने हाथों में एक मूँगा पहनती थी, कोरल मीन्स मूंगा, उसके हाथों पे खूबसूरत लगता था। She bore a piece of bits guarded all his green, और उसके चारों ओर एक ग्रीन कलर का की गिल्डिंग हुआ करती थी, एक हरे रंग की गिल्ड हुआ करती थी, बॉर्डर हुआ करता था। एंड देयर, और उसके गले की जो माला थी वो माले में, and there on has a brooch of gold full seam, और वो जो गले में माला थी उसमें एक ब्रॉन्च पहने रहती थी वो, और उस ब्रॉन्च के, brooch of gold full seen, और वो ब्रॉच जो था, जो गले की उसकी लॉकेट थी, वो सोने का था, और उस सोने में on which there was first right crown, और उसमें एक क्राउन लगा हुआ था, एक क्राउन की रचना उसमें पहन लगी हुई थी उस माला में। ये माले की विशेषता मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें ए लिखा हुआ था। अब ए का रहस्य क्या है ये नहीं पता है, वो ए लिखे हुआ करती थी, ए रहता था। एंड आफ्टर ओमर वंसिट ओमनिया, और उस पर जो है ओमर विंसिट ओमनिया लिखा रहता था। क्या लिखा रहता था? ओमर विंसिट ओमनिया। स्टूडेंट्स, ये फ्रेंच लैंग्वेज का वर्ड है, ये इंग्लिश का वर्ड नहीं है, जिसका अर्थ होता है लव विंस एवरीथिंग। दुनिया में प्रेम ऐसी चीज़ है जो हर चीज़ पर विजय प्राप्त कर लेता है, ये उस पर लिखा हुआ था। तो स्टूडेंट्स, इस प्रकार से Geoffrey Chaucer ने प्रायरस नामक रचना को आप लोगों के सामने रखा था, जिसमें उन्होंने प्रायरस के माध्यम से तत्कालीन धार्मिक समाज को धर्म का रिप्रेजेंटेशन किस तरीके से उनकी रचनाओं में है उसको दिखाने का प्रयास किया। और इस रचना के माध्यम से आप ये भी कह सकते हैं कि उनकी जो कैंटरबरी टेल्स है, यही कारण है कि उसको पिक्चर गैलरी कहा जाता है। जब वो अपने कैरेक्टर्स का वर्णन करने लगते हैं तो ऐसा लगता है जैसे वो हम किसी अ, फोटो की गैलरी में पहुंच गए हैं, हमारी आंखों के सामने एक विजुअल इमेज बन जाती है। ऐसा लगता है जैसे उस चीज़ को हम देख रहे हैं। एक पिक्टोरियल क्वालिटी उनकी रचनाओं में देखने के लिए मिलती है। तो मैं आशा करता हूँ स्टूडेंट्स कि आप लोगों ने अच्छे से इस कविता को पढ़ा होगा। इसके साथ ही मैं आप लोगों को थैंक यू बोलना चाहता हूँ। Thank you, thank you very much dear students.